नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम hindi pratyay पढ़ेंगे। आइए शुरू करते हैं। प्रत्यय उपसर्ग का उल्टा होता है। जहाँ पर उपसर्ग शब्द के पहले जुड़ता है, वहीं प्रत्यय आपका शब्द के अंत में जुड़ते हैं। ध्यान रखिएगा, प्रत्यय शब्दांश होते हैं, जैसे आई, वट, त्व, पन, ये सब शब्दांश हैं, पूरे पूरे शब्द नहीं हैं। इनका अकेले अर्थ नहीं हो सकता। यह अर्थ तभी प्रकट करेंगे जब किसी शब्द के अंत में जुड़ेंगे। तो इसकी परिभाषा आप ऐसे दे सकते हैं कि ऐसे शब्दांश, यानी जैसा कि कैसे, जैसा मैंने आपको यहाँ दिखाया ऐसे, जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में नई विशेषता ला देते हैं, उसे प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय कब जुड़ेगा? शब्द के अंत में। जैसे उदाहरण देखिए, पढ़ शब्द है, इसके अंत में आई प्रत्यय जुड़ा तो आपका एक नया शब्द पढ़ाई बन गया। सजा, इस शब्द के अंत में वट प्रत्यय लगा तो सजावट हो गया। गुरु, इसमें त्व प्रत्यय लगने से गुरुत्व हो गया। बच शब्द में पन प्रत्यय लगने से बचपन हो गया। प्रत्यय शब्दांश होते हैं और शब्द के अंत, अंत में जुड़कर उसके अर्थ में नई विशेषता ला देते हैं। अब हम प्रत्यय के भेद को देखते हैं। प्रत्यय के दो भेद होते हैं, याद रखिएगा, कृत् प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत् प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। अब हम एक एक करके इन्हें देखते हैं, जानते हैं। तो सबसे पहले कृत् प्रत्यय, जो धातु के अंत में जुड़कर कृदंत बनाते हैं, जो धातु के अंत में जुड़कर कृदंत बनाते हैं। देखिए धातु क्या होता है। सबसे पहले क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है। क्रिया मतलब जिस शब्द से किसी कार्य के होने का पता चले, जैसे पढ़ना, हंसना, खेलना, दौड़ना, रोना, यह क्रिया है। इसका जैसे पढ़ा, जैसे पढ़ना, इसका मूल रूप क्या है? पढ़ है। लिखना, लिखना क्रिया का मूल रूप लिख है, क्योंकि लिख से ही लिखना बना है। खेलना, इस क्रिया का मुख्य रूप क्या है? मूल रूप खेल है। तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। जैसे हंसना, तो इसका मूल रूप क्या हुआ? हंस हुआ। दौड़ना, मूल रूप क्या हुआ? दौड़ हुआ। तो क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। तो कृत् प्रत्यय जो धातु के अंत में जुड़कर, ये कृत् प्रत्यय धातु के अंत में जुड़ते हैं और जुड़कर कृदंत बनाते हैं, यानी कृत् प्रत्यय के लगने के बाद जो शब्द बनता है उसी को हम कृदंत कहते हैं। जैसे उदाहरण देखिए, पढ़, पढ़ क्रिया का मूल रूप है, इसमें आई लगा तो हो गया पढ़ाई। पढ़ क्रिया का मूल रूप है यानी धातु है, इसमें आई प्रत्यय लगा तो पढ़ाई हो गया। अब पढ़ाई आपका क्या कहलाएगा? कृदंत शब्द, यानी कृत प्रत्यय के योग से जो नया शब्द बनता है उसी को कृदंत कहते हैं। लिख, लिख आपका क्रिया का मूल रूप यानी धातु है, इसमें भी आई प्रत्यय हुआ तो लिखाई हो गया और यह नया शब्द क्या कहलाएगा? कृदंत। खेल क्रिया का मूल रूप है यानी धातु है, इसमें अक्कड़ प्रत्यय लगा तो खिलक्कड़ हो गया। अब खिलक्कड़ क्या कहलाएगा? कृदंत। समझ गए होंगे कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय धातु के अंत में लगते हैं और इससे बना नया शब्द कृदंत कहलाता है। अगला प्रत्यय देखिए, तद्धित प्रत्यय, जो धातु को छोड़कर अन्य शब्दों में लगते हैं, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के अंत में लगते हैं, उन्हें तद्धित प्रत्यय कहते हैं। जो धातु को छोड़कर जो धातु में लगेगा वो कृत प्रत्यय, और जो धातु को छोड़कर बाकी जितने शब्द हैं जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, इनके अंत में लगे वो आपका हो जाता है तद्धित प्रत्यय। जैसे देखिए मिठ, इसमें आस प्रत्यय लगा तो हो गया मिठास। देहात, ई प्रत्यय लगा तो हो गया देहाती। ये मिठास भाववाचक संज्ञा है, देहात भी संज्ञा शब्द है। पाठ संज्ञा है, अक लगा तो पाठक हो गया। तो समझ गए होंगे दोनों में डिफरेंस कि जो क्रिया के मूल रूप यानी धातु के अंत में लगे वो आपका कृत प्रत्यय कहलाता है और उससे बना शब्द कृदंत कहलाता है, और जो धातु को छोड़कर बाकी अन्य शब्दों में लगे जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, वो आपका तद्धित प्रत्यय होता है। अब देखिए कृत प्रत्यय के कुछ उदाहरण, इसके बाद हम तद्धित प्रत्यय के उदाहरण भी देखेंगे। तो जैसे आन, तो इससे हो गया नया शब्द, उड़ में आन लगा तो उड़ान, कटान, थकान। आई, आई प्रत्यय से पढ़ाई, बुनाई, कटाई। अक्कड़, अक्कड़ प्रत्यय से खिलक्कड़, भुलक्कड़, पियक्कड़। न, न प्रत्यय से झाड़न, ढक्कन, बेलन, ये नए शब्द बने। ये कृत प्रत्यय के उदाहरण है। यह प्रत्यय धातु के अंत में लग रहे हैं और इससे बना नया शब्द इधर कृदंत कहला रहा है, कहलाएगा। अगला उदाहरण देखिए, आकू, आकू प्रत्यय से लड़ाकू बना, उड़ाकू हो गया, पढ़ाकू हो गया। आन, आन प्रत्यय से उठान, पिसान, मिलान। एत, डकैत, लठैत, लड़ैत। आओ, घुमाओ, खिंचाओ, चढ़ाओ। तो ये धातु के अंत में लग रहे हैं प्रत्यय, तो ये आपका कृत प्रत्यय है। और इधर जो नया शब्द बना यह कहलाएगा आपका कृदंत। अगला उदाहरण देखिए, महत्वपूर्ण है सब, यही सब परीक्षा में बार बार आता है, याद रखिएगा। आवट, इससे बना सजावट, बनावट, लिखावट। ता, ता प्रत्यय से चलता, डूबता, खेलता। अक, अक प्रत्यय से चालक, पाठक, गायक। वाला, इससे हंसने वाला, रोने वाला, जाने वाला, कमाने वाला। अब <clears throat> न, न प्रत्यय से झाड़न, बेलन, जामन। आ, आ प्रत्यय से घेरा, छापा, गुजारा। हट, हट प्रत्यय से नए शब्द कृदंत बुलावट, सॉरी ये बुलावट नहीं रहेगा, मिसप्रिंट है, मुस्कुराहट, चिल्लाहट, घबराहट हो जाएगा। ईया, ईया से नचनिया, गवैया, पढ़वैया। तो ये आपके कृत प्रत्यय के उदाहरण थे और इससे बने नए शब्द इधर कृदंत थे। अब हम तद्धित प्रत्यय के कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण को देखेंगे। इससे पहले हमने कृत प्रत्यय जाना, अब तद्धित प्रत्यय। तद्धित प्रत्यय क्या होता है कि जो प्रत्यय धातु को छोड़कर अन्य शब्दों, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण के अंत में लगे, वो तद्धित प्रत्यय होता है। तो जैसे तद्धित प्रत्यय का उदाहरण देखिए, आस, इससे हो गया मिठास, खटास, निंदास। औती, बपौती, बुढ़ौती, चुनौती। आई, भलाई, बुराई, चतुराई। देखिए आई पिछले कृत प्रत्यय में आया था, लेकिन वह क्रिया के मूल रूप यानी धातु के साथ आया था, लेकिन यहाँ पर यह संज्ञा शब्द के साथ आया है कि भलाई, बुराई, चतुराई। एक, एक प्रत्यय से धार्मिक, तार्किक, सामाजिक। आ, आ प्रत्यय से बने नए शब्द भूखा, प्यासा, झूठा। और उदाहरण देखिए, ला, धुंधला, अगला, मझला, हरा, सुनहरा, रुपहरा, दोहरा। ई, पहाड़ी, टोकरी, रस्सी। एला, अकेला, सौतेला, बघेला। आना, हिंदुआना, राजपुताना, तेलंगाना।
ईया, ईया प्रत्यय देखिए, खटिया, पुड़िया, डिबिया, ड़ा, चमड़ा, मुखड़ा, लंगड़ा, आनी, सेठानी, जेठानी, खानदानी, उ, बड़ा उ है दीर्घ पेटू, बाजारू, गरजू, पा, बुढ़ापा, मोटापा आदि। तो दोस्तों यह था आपका प्रत्यय। अगर समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you, धन्यवाद। तांगसु।